नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं abhinav singh। तो दोस्तों टाइम हो चुका है टेस्ट का, सब लोग रेडी हो जाइए और फटाफट वीडियो को लाइक कर दो यार। सब लोग सपोर्ट करने के लिए वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। और जो लोग लाइव टेस्ट नहीं दे पाते, कुछ लोग कहते हैं कि लाइव नहीं दे पाते, तो कोई बात नहीं, आप किसी भी टाइम टेस्ट दे सकते हो। बस इंपॉर्टेंट इसमें ये है कि आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी है और उसके साथ साथ आपको नॉलेज भी मिलेगा। तो काफ़ी खास होने वाला है ये टेस्ट, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने पिकअप किया है। और जिनका एग्ज़ाम मार्च में है वो भी टेस्ट दे सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि फरवरी वालों के लिए है। फरवरी वालों का एग्ज़ाम जल्दी है तो इसलिए उनके लिए कुछ ज़्यादा ही खास है ये। और दोस्तों जो लोग फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज़ करते हो वहाँ पे मुझसे ज़रूर कांटेक्ट करना, मुझे फॉलो कर लेना वहाँ पे। और जो जिनका एग्ज़ाम है वो क्वेश्चन ज़रूर भेजना मुझे, अगर याद हो जाए एक दो क्वेश्चन, जितना भी आप याद कर सको, पहले एग्ज़ाम पे फोकस करना है, फिर क्वेश्चंस मुझे ज़रूर भेजना। और जो लोग नहीं यूज़ करते वो बताना, मैं उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करूँगा। और आप में से जो मेरे चैनल पर नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए फिर आज का टेस्ट स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, वेबसाइट के द्वारा कुकीज़ डेटा को कंप्यूटर पर स्टोर करता है, इसलिए वेबसाइट याद रखने की ज़रूरत अगले दिन नहीं पड़ती, मतलब नहीं करनी पड़ती। बताइए सही बोल रहा है कि झूठ? True है False? बिल्कुल सही है, एकदम True है, ठीक है, सही बोल रहा है ये। जो कुकीज़ होता है वही तो वेबसाइट के द्वारा कुकीज़ डेटा को स्टोर कर लेता है। कभी भी आप उसमें देखो तो मिल जाता है आपको, अगर सर्च करते हो तो तुरंत नीचे आ जाता है। ऐसा होता है कि नहीं होता? अब next, presentation design regulate formatting और लेआउट स्लाइड शो को प्लेस होल्डर कहा जाता है। बताइए सही बोल रहा है गलत? जो रेगुलेट फॉर्मेटिंग और लेआउट स्लाइड को क्या बोलते हैं? प्लेस होल्डर। ये सही बोल रहा है कि गलत? तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ये True हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, सेंट आइटम या फिर सेंट एक बॉक्स है जहां भेजे गए संदेश स्टोर होते हैं, ये True है या False? तो बिल्कुल सही, ये True है, ठीक है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ये, काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया। अब नेक्स्ट, एफटीपी प्रोटोकॉल डॉक्यूमेंट को रिट्रीव करने का एक क्लाइंट या फिर सर्वर, जिसको बोलते हैं क्लाइंट सर्वर प्रोग्राम है। बोलो ये True है False? रिट्रीव मतलब होता है पुनः प्राप्त करना, ठीक है, रिट्रीव मतलब पुनः प्राप्त करना, एफटीपी। तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ठीक है। कोई भी प्राप्त करना या फिर भेजने की बात आए तो एफटीपी आप कभी भूलना मत, ठीक है। अब नेक्स्ट, एक्सेल वर्कशीट के केवल एक हिस्से को प्रिंट करने के लिए फॉन्ट के आकार को बदलें। ऐसे सेम क्वेश्चन था तो मैंने लिया है।
वर्कशीट के किसी एक हिस्से को जब प्रिंट करते हैं तो फॉन्ट के आकार को बदला जाता है, उसके कोई ऑप्शन आता है क्या उसमें ऐसा? तो बिल्कुल सही बोल रहा है ये, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, MS Excel में कंट्रोल प्लस एंड कर्सर को हाईलाइटेड अंतिम सेल में मूव कराता है। जो हाईलाइट मतलब किए हुआ होता है सेल, उसके अंतिम सेल में कंट्रोल प्लस एंड से हम जा सकते हैं। क्या ये सही है या गलत? तो ये हो जाएगा गलत, क्योंकि कंट्रोल प्लस एंड नहीं, अगर यहाँ पे होता शिफ्ट प्लस एंड, ठीक है। शिफ्ट प्लस एंड किस लिए होता है? जो हाईलाइटेड होता है उसके आखिरी में जाने के लिए। और कंट्रोल प्लस एंड टोटल जितना होता है, जितने भी आप काम कर रहे हो एक्सेल में अगर काम कर रहे हो तो जितने अगर जिस आखिरी सेल में आप कुछ लिखे होंगे, एडिट किए होंगे, मतलब कुछ लिखे होंगे, वहाँ पहुँच जाएगा, आखिरी सेल में पहुँच जाता है। तो ये बोल रहा है हाईलाइटेड, हाईलाइटेड के लिए शिफ्ट प्लस एंड, ठीक है। सेम ऐसे वर्ड में भी होता है, वर्ड में शिफ्ट प्लस एंड से क्या होगा, जो आप सेलेक्टेड होगा, जो हाईलाइटेड मतलब सेलेक्टेड कंटेंट होगा डॉक्यूमेंट में, उसके आखिरी में कर्सर पहुंच जाएगा। और कंट्रोल प्लस एंड प्रेस करते हो तो पूरा जितना रहेगा पूरे डॉक्यूमेंट के आखिरी में पहुंच जाएगा, ठीक है। इस तरह से होता है दोनों। अब नेक्स्ट, ISDN circuit switch network का उदाहरण नहीं है। ये सही बोल रहा है गलत बोल रहा है कि ISDN, ISDN मतलब क्या होता है मैं बता देता हूँ आपको, इंटीग्रेटेड सर्किट डिजिटल नेटवर्क, ठीक है। ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ये सर्किट स्विच होता ही है, सर्किट स्विच नेटवर्क होता है ISDN, ठीक है, उसी का एग्जाम्पल है ये। अब नेक्स्ट, OSI मॉडल का उपयोग कर डेटा को स्थानांतरित किया जा सकता है, मतलब किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ट्रू है या फॉल्स? OSI मतलब क्या होता है मैं बता देता हूँ आपको, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल, ठीक है, मतलब OSI model, open system interconnection model. True है या फॉल्स? तो ये हो जाएगा ट्रू, क्योंकि ये सही बोल रहा है। जो उपयोग कर डेटा को स्थानांतरित किया जाता है, ये कम्युनिकेशन फंक्शन होता ही है OSI। कम्युनिकेशन में हम जानते हो ट्रांसफ़र किया जाता है सब कुछ, टेली कम्युनिकेशन बात करते हैं तो भी ट्रांसफ़र होता है, और लिख कर भेजते हैं तो भी ट्रांसफ़र होता है। तो एक कम्युनिकेशन फंक्शन होता है OSI, ठीक है। अब नेक्स्ट, ईमेल नेट शिष्टाचार के अनुसार पुराने संदेशों की बड़ी संख्या जिनकी आपको आवश्यकता नहीं है उन्हें भी स्टोर करना चाहिए। ये ट्रू है या फॉल्स? ये बोल रहा है जिनकी आपको आवश्यकता नहीं है उन्हें भी स्टोर करना चाहिए। ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि बोल रहा है नहीं है, जब आवश्यकता ही नहीं तो उसको हमें स्टोर करके क्या करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा फॉल्स। अगर यहाँ पे होता आवश्यकता है तो ये हो जाता ट्रू, ठीक है। अब नेक्स्ट, पॉपअप मेनू को खोलने के लिए माउस के बाईं कुंजी का उपयोग होता है। बताओ सही बोल रहा है गलत?
बहुत सिंपल क्वेश्चन है अगर देखा जाए तो। तो ये हो जाएगा False, क्योंकि पॉपअप मेनू जो होता है वो क्या होता है, जब हम कभी भी राइट क्लिक करते हैं माउस के तो देखिए बहुत सारा ऑप्शन आ जाता है, कॉपी, पेस्ट, प्रिंट, ढेर सारे ऑप्शन आते हैं। वही होता है पॉपअप मेनू। तो वो राइट क्लिक करने पे आता है, ना कि बाएं कुंजी। ये बोल रहा है क्या बाएं कुंजी, माउस की बात कर रहा है, माउस में बाएं वाली दबाओगे तो वो नहीं आएगा, राइट करोगे तो देखो उसमें रेफरेंस का भी आता है, मतलब बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, वही होता है पॉपअप मेनू। अब नेक्स्ट, इनमें से क्या डिजिटल सर्किट के बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं? बताइए कौन सा इसमें से कौन सा सही होगा? तो इसका सही आंसर होगा, कुछ लोगों ने सही आंसर दिया तो ए नंबर लॉजिक गेट, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में सर्च और लोड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है? बताइए। जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको रैम में सर्च और लोड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल क्या होता है? तो काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया, इसका सही आंसर होगा A number bootstrap loader. मतलब जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं उसी टाइम तो ये सब होता है, है कि नहीं? तो वही बूट स्ट्रैप लोडर उसको बोलते हैं, उसमें होता है ऑन करते टाइम जब बूट बूटिंग होता है तो वही। अब नेक्स्ट, ए आर पी का पूर्ण अर्थ है। ए आर पी मतलब क्या होता है बताइए। फिर इसका जो सही आंसर होगा B number address resolution protocol. अब नेक्स्ट, एक यूजर दूसरे कंप्यूटर से इंटरनेट पर किसके द्वारा फाइल प्राप्त कर सकता है? Telnet, S T T P, U T P, F T P, कौन सा सही है? तो सिंपल सा ये F T P, file transfer protocol के द्वारा प्राप्त कर सकता है, भेजना हो तो भेज भी सकता है। तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो होता है फाइल को ट्रांसफर करता है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट का जनक किसे कहा जाता है? Dennis Ritchie, Vint Cerf, Charles Babbage, Martin Cooper. Important question है ये। इंटरनेट का जनक, इसका सही आंसर होगा बी नंबर विंट सर्फ, ठीक है। अब नेक्स्ट, केवाईसी का मतलब होता है अपने कस्टमर को जानना, अपने चरित्र को जानना, या फिर सी नंबर उपरोक्त दोनों, या इनमें से कोई नहीं। अपने कस्टमर को जानना का इंग्लिश में भी वहाँ रहेगा आपको नो योर कस्टमर, अपने चरित्र को जानना मतलब नो योर कैरेक्टर। तो बिल्कुल सही, इसका सही आंसर काफ़ी लोगों ने दिया। तो ए नंबर अपने कस्टमर को जानना, नो योर कस्टमर। अब नेक्स्ट, फोल्डर बनाते समय आप किस कैरेक्टर का प्रयोग नहीं कर सकते?
बताइए इनमें से कौन सा ऐसा है जो फाइल फोल्डर में आप यूज नहीं कर सकते? तो इसका सही आंसर होगा A number, greater than, less than हो, माइनस मार्किंग हो, जो स्क्रीन पर आपको जितने दिख रहे हैं देख सकते हो आप, इनमें से कोई आप यूज नहीं कर सकते फाइल फोल्डर में। ठीक है, ध्यान से देख लो। अब नेक्स्ट, इनमें से डीवीडी से ज़्यादा स्टोर होता है, किसमें होता है बताइए? डीवीडी से ज़्यादा store, floppy, red day disc, blue ray disc, CD ROM. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा C number, blue ray disc. ठीक है, ब्लू रे डिस्क और डीवीडी लगभग सिमिलर होते हैं और इसमें ज़्यादा स्टोरेज होता है ब्लू रे डिस्क में डीवीडी के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब नेक्स्ट, निम्न में से किस फॉर्मेट में कंप्यूटर में डेटा स्टोर करता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल भी है, तो काफ़ी लोग सही आंसर दे रहे हैं इसका। तो इसका सही आंसर होगा बी नंबर, बाइनरी। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जीरो और वन होता है बाइनरी, सिर्फ दो ही। ठीक है, अब नेक्स्ट, पीपीएफ का क्या मतलब होता है? Pension planning funds, person pension facility, या फिर पब्लिक प्रोविडेंट फंड, या फिर नन, बताइए। तो इसका सही आंसर होगा C number, public provident fund. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिर दोस्तों यहीं पे आज का आप सभी का टेस्ट समाप्त होता है। तो सब लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट में बताना कि आपका ट्वेंटी में कितना करेक्ट हुआ। ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए, तो सारे इंपॉर्टेंट थे ये। और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।